हेलो दोस्तों, अज्ञात ek khoj में आप सभी का स्वागत है। यह चैनल हमारे जैसे जिज्ञासु व्यक्तियों के लिए है जो स्वयं की तलाश में अपने धर्म से जुड़ना चाहते हैं और हमारे प्राचीन ग्रंथों से जुड़ी सच्ची अज्ञात कहानियों और तथ्यों को पढ़ना, सुनना और उस पर चर्चा करना चाहते हैं। आज का तथ्य आधारित है दंडवत प्रणाम क्या होता है और इसे कैसे किया जाता है, इसको किसे करना चाहिए और किसे नहीं करना चाहिए। इस वीडियो में जो चित्र आप देख रहे हैं वह है भगवान और देवी देवताओं को प्रणाम करने का सही तरीका। हम सभी ने देखा है कि कई लोग अपने आराध्य के सामने लेटकर माथा टेकते हैं। जी हाँ, इसी को साष्टांग दंडवत प्रणाम कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है इस प्रणाम में व्यक्ति के आठ अंग जमीन को स्पर्श करते हैं, जिससे कि माना जाता है कि व्यक्ति अपना अहंकार त्याग चुका है। इस आसन के जरिए हम ईश्वर को यह बताते हैं कि हम उसे मदद के लिए पुकार रहे हैं। यह आसन हमें अपने आराध्य की शरण में ले जाता है। लेकिन आपने कभी यह ध्यान दिया है कि महिलाएं इस तरह से प्रणाम नहीं करती, या अगर करती भी हैं तो उनको नहीं करना चाहिए। जी हाँ, महिलाओं को साष्टांग दंडवत प्रणाम क्यों नहीं करना चाहिए, हम आपको बताते हैं। शास्त्रों के अनुसार स्त्री का गर्भ और उसके वक्ष कभी जमीन से स्पर्श नहीं होने चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि उसका गर्भ एक जीवन को सहेज कर रखता है और वक्ष उस जीवन को पोषण देते हैं। इसलिए इस प्रणाम को स्त्रियां नहीं कर सकती। वो करती हैं तो भी उन्हें नहीं करना चाहिए। स्त्रियों के लिए पंचांग प्रणाम ही उचित है, जिसमें कि पांच अंग जमीन को स्पर्श करते हैं, जैसा कि आपने इस चित्र में देखा। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अपने व्यूज हमसे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।